नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 16 मई 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है गुरुवार का है। क्रोधिनाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, ग्रीष्म ऋतु है, वैशाख महीने के शुक्ल पक्ष की अष्टमी है, नक्षत्र मघा है, योग ध्रुव है। दिन का जो करण है वो भव है और जो रात का करण है वह बाल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर चार मिनट से लेकर दस बजकर तिरालीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से लेकर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उस प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर दो बजकर तीन मिनट से लेकर तीन बजकर बयालीस मिनट तक और यमगंड काल प्रातः पाँच बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर सात बजकर चौबीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उस प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा संपूर्ण दिन सिंह राशि में भ्रमण करेगा। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ आज आपकी हार्मनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आज आपकी हार्मनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आज के दिन आपसे जो आपका जो कॉन्फिडेंस है वह भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो दिन है आपका काफ़ी बिजी डे साबित होगा। महत्वपूर्ण काम आप हाथ में ले सकते हो, वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। आज आपका कॉन्फिडेंस भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा, तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह हो सकते हैं, महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है। उसी प्रकार घर के जो लोग हैं उनके कुछ इच्छाएं भी आज के दिन आपको पूरी करनी पड़ सकती है, लेकिन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आज आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आपके फाइनेंस के रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस है वो आज के दिन काफ़ी मायनों में कम होते हुए नजर आएंगे। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए नजर आएंगे। आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है, घूमना फिरना हो सकता है। तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो दिन है आपके लिए बिजी डे साबित हो सकता है। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड भी कुछ अच्छी बातें होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण काम आज के दिन होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। जो भी आपके सहकर्मी होंगे या फिर वरिष्ठ होंगे उनसे आपके काम की अप्रिसिएशन वाहवाह भी हो सकती है। तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु, धनु राशि। धनु राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। जो काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार फ्यूचर से रिलेटेड किसी महत्वपूर्ण काम की शुरुआत होने की संभावना आज के दिन काफ़ी अच्छी बन रही है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलते हुए नजर आएंगे। तो दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए।
इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य से रिलेटेड प्रॉब्लम आज के दिन आने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बन रही है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना नहीं लेना। ईजी मनी के पीछे बिल्कुल भी नहीं जाना। दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय छोटे हो या बड़े आज के दिन या फिर आने वाले तीन से चार दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके जो अंदाज है वो पूरे के पूरे तरह से चूक सकते हैं। ध्यान रखिए, दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 16 मई 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपको यह राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।